नया आईडियन सेटन होसलाए विरोद के मदे नजर पंजाब औ हर्याणा में सुरक्षा के पुखता इंजाम किये गए है देरा सच्चा सौदा के बाबा राम रहीम के फिल्म इन तस्वीरों के बीच रेलीज का इंतजार कर रही है एक तरफ हजारों समर्तक हैं जो फिल्म को हरी हंडी के बाद खुशिया मना रहे हैं तो दूसरी तरफ फिल्म का विरोध करने वाले भी एक जुट हो रहे हैं इसी कश्मकश्म शुकरवार को तमाम सुरक्षा इंतजामों के बावजूद गुडगाओं में होने वाला फिल्म का प्रीमियर टाल दिया गया प्रीमियर क्यों टना इसका जवाब देने खुद बाबा राम रहीम सामने आए राम रहीम का कहना है कि फिल्म को सेंसर बोर्ड से हरी जंडी तो मिल चुकी है लेकिन अब तक सर्टिफिकेट नहीं मिल पाया है इसके पहले MSG का विरोध कर रहे इंडियन नेशनल लोगडल के कारेकरताओं ने गुड़गाओं में जबरदस्त परदर्शिन किया हंगामा रोकने के लिए पुलिस को सौ से ज़्यादा कारेकरताओं को गिरफ्तार करना पर रहे इसे में पंजाब के डीजीपी ने अधिकारियों के साथ बैठक कर पानून विवस्ता का जायजा लिया है वैसे लगातार विरोध को देखते हुए पंजाब हरियाना के कई सिनेमा हौल फिल्म के स्क्रीनिंग से कतरा भी रहे यह जो एमेसजी फिल्म है इसको हम सब लगाना चाते थे पर हमारी एसजीम साब से मीटिंग हुई और हम सब ने उनको मना कर दिया है क्योंकि इसमें दंगे होने की संबावना है और हमारा भी दिल करता है हम पैसे कमाएं पर हम इसी वज़ा से नहीं लगा रहे कि किसी को जान का खत्रा ना हो हरियान और पंजाब में फिल्म को लेकर हो रहे जबरदस्त विरोत के बीच बाबा राम रहीम का कहना है कि उनकी फिल्म ड्रक्स जैसी समाजी गुराई के खलाफ है राम रहीम का कहना है कि अब सेंसर बोर्ट से सर्ट्टिकेट मिलने के बाद ही फिल्म का प्रीमियर किया जाएगा और रिलीज होने के बाद गो उसका सीक्वल भी बनाएगा ब्यूरो रिपोर्ट के साथ अविशेक कुमार दिल्ली आईबियन सेविट